स्पोर्ट्स से जुड़ी किसी भी अपडेट के लिए स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब करें और हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम पेज को भी जरूर फॉलो करें।
हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। मैं दीपक मिश्रा आपके सामने morning update लेकर हाजिर हूं और ये हमारा morning update सेगमेंट होता है जिसमें हम आपको खेल से जुड़ी हुई सारी बड़ी खबरें बताते हैं। तो सबसे पहले शुरुआत करेंगे मुंबई की टीम के साथ जो ओमान दौरे पर है। ओमान और मुंबई के बीच कल टी ट्वेंटी मुकाबला खेला गया और इस मुकाबले में ओमान ने मुंबई को दो विकेट से हरा दिया। आपको बता दें कि मुंबई ने पहले बैटिंग करते हुए एक सौ इकतीस रन बनाए बीस ओवर में, लेकिन ओमान की टीम ने उन्नीसवें ओवर में आठ विकेट खोकर मुकाबला जीत लिया। तो दोस्तों आज आपको बता दें कि India Vs England के बीच तीसरा टेस्ट मैच शुरू होगा। हेडिंगले में ये मुकाबला खेला जाएगा और ये मैच दोनों ही टीमों के लिए काफ़ी अहम है, क्योंकि जहां Team India सीरीज में दो जीरो से बढ़त बनाने को उतरेगा मैदान पर, वहीं इंग्लैंड की टीम सीरीज में वापसी के इरादे से उतरेगी। तो दोस्तों दोनों टीमें तो तैयार है, लेकिन क्या आप तैयार हैं? क्या आप अपने Howzat टीम बना चुके हैं? अगर आपने अभी तक अपने Howzat टीम नहीं बनाई है तो आप Howzat ऐप को जरूर डाउनलोड कीजिए। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, लिंक पे जाके क्लिक कीजिए, सीधा आप होम पेज पर पहुंचेंगे। होम पेज पर पहुंचेंगे तो आप ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। इसके साथ तमाम ऑफर्स भी हैं और अगर आपके ग्यारह खिलाड़ी युवराज सिंह के ग्यारह खिलाड़ी को हरा देंगे, आपकी टीम युवराज सिंह की टीम से बेहतर निकलेगी तो आपको डबल कैश भी मिलेगा। तो जल्दी से ऐप को डाउनलोड कीजिए। अब आगे बात करेंगे Virat Kohli की। भारतीय कप्तान Virat Kohli प्रेस कॉन्फ्रेंस में आए मैच से एक दिन पहले उन्होंने तमाम चीज़ों पे बात की। उन्होंने मीडिया के हर उन सवालों का जवाब दिया जो उनसे पूछे गए। तो सबसे पहले मैं आपको मोहम्मद Siraj को लेकर सवाल बताता हूं। Virat Kohli से मोहम्मद Siraj के बारे में पूछा गया। उनसे पूछा गया कि मोहम्मद Siraj में इस तरीके से अचानक कैसे इतना बदलाव आया कि वो एक बेहतरीन गेंदबाज बनकर उभर रहे हैं। तो Virat Kohli ने कहा कि देखिए, मोहम्मद Siraj को मैं काफ़ी पहले से देख रहा हूं, भले ही आप लोगों ने अभी गौर किया हो, लेकिन जो मोहम्मद Siraj है उनके पास काबिलियत थी, उनके पास स्किल सेट था, लेकिन जिस तरीके का अब उनके पास कॉन्फिडेंस आया है वो एक ऐसे गेंदबाज हैं जो मैच में किसी भी समय विकेट निकालने का दम रखते हैं। Virat Kohli ने कहा कि जिस तरीके से Siraj ने ऑस्ट्रेलिया दौरे में अच्छा प्रदर्शन किया, उसके बाद से उनका कॉन्फिडेंस एक अलग लेवल पर चला गया है और आप इंग्लैंड में देख रहे हैं कि किस तरीके से वो गेंदबाजी कर रहे हैं। तो बिल्कुल Siraj जिस तरीके का अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं वो शानदार है। Siraj ने लॉर्ड टेस्ट में जिस तरीके से आठ विकेट अपने नाम हासिल किए, उसने Team India को जीत दिलाने में एक बहुत बड़ा योगदान निभाया। इसके बाद बात करेंगे टीम Virat Kohli ने जो टीम की ओपनिंग कॉम्बिनेशन है उसके बारे में क्या कहा। Virat Kohli ने टीम का ओपनिंग कॉम्बिनेशन केएल राहुल और Rohit Sharma की जोड़ी को लेकर कहा कि देखिए, विदेश में जब आप खेलने जाते हैं तो आपकी ओपनिंग काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है और इंग्लैंड में तो और ज़्यादा खासकर, और यहाँ हमारे बल्लेबाज Rohit Sharma और केएल राहुल ने जिस तरीके का प्रदर्शन किया है, जिस तरीके का कमाल का खेल दिखाया है, वो टीम को जीत दिलाने में सबसे बड़ा योगदान रहा और उम्मीद करते हैं कि हेडिंगले में भी इसी तरीके का प्रदर्शन दोनों खिलाड़ी करेंगे। इसके बाद Virat Kohli से जब सवाल पूछा गया कि क्या आपको क्या लगता है कि इंग्लैंड के जो बेस्ट प्लेयर हैं वो इस सीरीज में नहीं खेल रहे हैं तो इससे थोड़ी आसानी हो रही है इंग्लैंड को हराने में, तो Virat Kohli ने जवाब दिया कि अगर इंग्लैंड के बेस्ट प्लेयर भी इस सीरीज में खेलते तो भी हम उनको हराते। इसके बाद बात करेंगे Virat Kohli ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनसे सवाल पूछा गया कि आपको क्या लगता है कि इस तीसरे टेस्ट मैच में Team India के Playing 11 में कुछ बदलाव हो सकता है, तो Virat Kohli ने कहा कि देखिए, जिस तरीके से लॉर्ड्स में हमने शानदार जीत दर्ज की, कोई भी टीम वहां बदलाव नहीं करना चाहेगी, बशर्ते उनका कोई खिलाड़ी चोटिल हुआ हो। लेकिन उन्होंने कहा कि देखिए, हम जब भी मैच में उतरते हैं तो 12 खिलाड़ी के साथ ही सोच लेकर उतरते हैं, क्योंकि मैच के हालात पर निर्भर करता है कि आप किस तरीके से Playing 11 का चयन करेंगे। तो जब उनसे पूछा गया कि क्या Ashwin है उस टीम में, क्या Playing 11 में उनके चांसेस हो सकते हैं, तो उन्होंने कहा कि देखिए, अब वो मैच के हालात पर निर्भर करेगा किस तरीके की हमें पिच मिलती है, किस तरीके का मौसम रहता है, उसके हिसाब से कोई फैसला लिया जाएगा। तो एक तरीके से Virat Kohli ने कहा कि चेंजेस नहीं हो सकते हैं, हालांकि अगर स्पिनर्स को मदद मिलेगी पिच से तो Ashwin को शामिल भी किया जा सकता है। इसके बाद बात करेंगे इंडियन वुमेन्स टीम की, जिनका ऑस्ट्रेलिया दौरे के लिए अनाउंसमेंट हो चुका है। टीम में आपको बता दें कि यास्तिका भाटिया और मेघना सिंह जो दो खिलाड़ी हैं उनको पहली बार मौका मिला है। इसके अलावा राजेश्वरी राजेश्वरी गायकवाड़ की वापसी हुई है और Team India ऑस्ट्रेलिया दौरे पर एक टेस्ट, तीन वनडे और टी तीन टी ट्वेंटी मैचों की सीरीज खेलेगी। आपको मैं टीम बता दूं कि टेस्ट और वनडे सीरीज के लिए जो भारतीय महिला टीम है उसमें मिताली राज कप्तान है, हरमनप्रीत कौर वाइस कैप्टन है, स्मृति मंधाना, शेफाली वर्मा, पूनम रावत, जेमिमा रॉड्रिक्स, दीप्ति शर्मा, स्नेह राणा, यास्तिका भाटिया, तानिया भाटिया विकेट कीपर होंगी, शिखा पांडे, झूलन गोस्वामी, मेघना सिंह, पूजा वस्त्राकर, राजेश्वरी गायकवाड़, पूनम यादव, ऋचा घोष और एकता बिष्ट है। और टी ट्वेंटी सीरीज के लिए भारतीय महिला टीम की कप्तान हरमनप्रीत कौर होंगी, स्मृति मंधाना वाइस कैप्टन होंगी टीम की, शेफाली वर्मा, जेमिमा रॉड्रिक्स, दीप्ति शर्मा, स्नेह राणा, यास्तिका भाटिया, शिखा पांडे, मेघना सिंह, पूजा वस्त्राकर, राजेश्वरी गायकवाड़ और पूनम इस टीम के सदस्य होंगे, जो टी ट्वेंटी टीम की मैं आपको सदस्य बता रहा हूं। इसके अलावा ऋचा घोष इस टीम में विकेट कीपर होंगी, हरलीन देओल, अरुंधति रेड्डी, राधा यादव, रेणुका सिंह ठाकुर। तो ये आपको मैंने टीम बनाई कि टेस्ट के लिए, वनडे के लिए और टी ट्वेंटी टीम कौन कौन सी होगी और उनतीस अगस्त को भारतीय टीम ऑस्ट्रेलिया के लिए रवाना होगी। अब बात करेंगे Rishabh Pant की। देखिए, Rishabh Pant के लिए अभी तक ये सीरीज उतनी अच्छी नहीं रही है, लेकिन वो इस तीसरे मुकाबले में कमाल कर सकते हैं और वो कमाल इसलिए हो सकता है क्योंकि Rishabh Pant इस साल टेस्ट क्रिकेट में पंद्रह छक्के लगा चुके हैं। इसका मतलब अगर वो हेडिंगले टेस्ट में दो और छक्के लगाते हैं तो वो भारत के लिए किसी एक साल में सबसे ज़्यादा छक्के लगाने वाले विकेट कीपर बन जाएंगे, क्योंकि इससे पहले जो एक साल में सोलह छक्के लगाने का रिकॉर्ड है वो भी Rishabh Pant के नाम पे ही है, जो उन्होंने साल दो हज़ार अठारह में लगाया था। तो इसका मतलब अगर वो इस साल दो छक्के और लगाएंगे तो वो भारत के लिए एक साल में टेस्ट क्रिकेट में सबसे ज़्यादा छक्के लगाने वाले विकेट कीपर बल्लेबाज बन जाएंगे और अभी तक वो पंद्रह छक्के लगा चुके हैं और हेडिंगले टेस्ट में उनके पास एक शानदार मौका है। तो दोस्तों, ये हमने क्रिकेट से अपडेट दिया आपको। इसके अलावा जो कल वेस्ट इंडीज़ और पाकिस्तान के बीच दूसरे टेस्ट मैच का नतीजा निकला, उसके बारे में बात कर लेते हैं। पाकिस्तान ने उस मैच में वेस्ट इंडीज को 109 रनों से हरा दिया और इसके साथ ही सीरीज एक एक से बराबर कर ली। और पाकिस्तान के लिए जो जीत के हीरो रहे वो उनके तेज गेंदबाज शाहीन अफरीदी रहे। उन्होंने मैच में कुल 10 विकेट झटके और इसके साथ ही वो प्लेयर ऑफ द सीरीज भी रहे। इस पूरी सीरीज में उनका प्रदर्शन शानदार रहा। तो दोस्तों ये आपको क्रिकेट से जुड़ी मैंने सारी अपडेट दी। इसके साथ हमारी नज़रें पैरालंपिक्स पे रहेगी। आज से भारत के अपने अभियान की शुरुआत कर रहा है। भारतीय पैरा एथलीट आज मैदान में उतरेंगे और उसके बारे में जो भी अपडेट होगी आपको सबसे पहले स्पोर्ट्स तक पर ही मिलेगी। इसीलिए आपको कहते हैं कि स्पोर्ट्स तक को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन की घंटी बजा दीजिए और इसके साथ ही Howzat को जरूर डाउनलोड कीजिए क्योंकि आज India Vs England के बीच मैच है और तमाम आगे मैचेस होते रहेंगे। तो जल्दी से आप ऐप को डाउनलोड कीजिए और साथ ही स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन की घंटी जरूर बजा लीजिए।
स्पोर्ट्स से जुड़ी किसी भी अपडेट के लिए स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब करें और हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम पेज को भी जरूर फॉलो करें।